भाजपा सांसद और Bollywood एक्ट्रेस Kangana रनौत लगातार सुर्खियों में छाई हुई हैं। पहले वह मूवी Emergency को लेकर सुर्खियां बटोर रही थी और अब वह अपनी एक प्रॉपर्टी को बेचने के कारण खबरों में आ गई हैं। बताया जा रहा है कि एक्ट्रेस ने मुंबई के बांद्रा में पाली हिल इलाके में अपना बंगला बत्तीस करोड़ रुपए में बेच दिया है। इस बात की जानकारी रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट से मिली है। डॉक्यूमेंट से पता चला है कि एक्ट्रेस Kangana रनौत ने इस बंगले को सितंबर 2017 में 20 करोड़ रुपए में खरीदा था और अब उन्हें बेचने के बाद 12 करोड़ का मुनाफा हुआ है। डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक बंगला तीन हज़ार पचहत्तर वर्ग फीट में फैला है और इसमें पार्किंग का हिस्सा पाँच सौ पैंसठ वर्ग फुट है। इस डील का रजिस्ट्रेशन 5 सितंबर को हुआ है, जिसके लिए एक दशमलव नौ दो करोड़ स्टैम्प ड्यूटी और तीस हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन फीस भरी गई है। दस्तावेजों में खरीदार का नाम भी शामिल है। बताया गया है कि इस प्रॉपर्टी को कमलिनी होल्डिंग्स की पार्टनर श्वेता बथीजा ने खरीदा है, जो तमिलनाडु के कोयम्बटूर में रहती हैं। साल 2024 के लोकसभा चुनाव में मंडी सीट से सांसद बनी Kangana रनौत ने अपने हलफनामे में इक्यानवे करोड़ से अधिक नेटवर्थ बताई थी, जिसमें अट्ठाईस दशमलव सात करोड़ की चल संपत्ति और बासठ दशमलव नौ करोड़ की अचल संपत्ति शामिल थी। दरअसल सितंबर 2020 में बीएमसी ने बांद्रा के पाली हिल में Kangana रनौत की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया था। कथित अनाधिकृत निर्माण के आधार पर यह तोड़फोड़ की गई थी, जिसके लिए वह काफी सुर्खियों में रही थी। वहीं हाल ही में Kangana रनौत मुंबई के अंधेरी इलाके में एक दशमलव पाँच छह करोड़ रुपए में एक ऑफिस खरीदा था, जो 407 वर्ग फुट में फैला है और बताया गया है कि यह उन्नीसवीं मंजिल पर स्थित है। इस अपडेट पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। Bollywood और ENTERTAINMENT की खबरों के लिए देखते रहिए ABV ENTERTAINMENT.